Radhe Radhe, my Math channel में आपका स्वागत है। आज के इस vedio में हम सीखेंगे negation ऑफ quantified statements. तो आपको ये पता होना चाहिए quantifiers क्या होते हैं। दो तरह के quantifiers मैंने डिस्कस किए थे पिछले vedio में, universal quantifier and existential quantifier, और ये वहाँ पे मैंने आपको सिंबल्स बताए थे, है ना। तो ये होता है हमारा फॉर ऑल पढ़ते हैं, इसको हम पढ़ते हैं there exist. तो अगर हमारे पास ऐसे स्टेटमेंट्स हैं जिसमें ये सिम्बल्स हैं, ठीक है, यानी कि quantified statements हैं अगर हमारे पास, तो उनका negation कैसे लिखते हैं वो हम आज सीखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको इसमें कुछ रूल्स बताती हूँ, बहुत ही आसान है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा। देखिए आपके सामने स्टेटमेंट है, जैसे मान लीजिए आपके पास स्टेटमेंट ऐसे है for all x P x, इसको मैंने बताया था कि इसको हम फॉर ऑल रीड करते हैं, ठीक है। तो for all x P x, ये तो बस मैंने इसका मीनिंग लिखा हुआ है कि ये ऑल ट्रू का मतलब है, तो इससे आपको मतलब नहीं है, सिर्फ इसको समझने के लिए लिखा है। तो मेन हम यहाँ देखें, अगर for all x P x लिखा है और इसका negation लिखना है तो देखिए क्या हो जाएगा, फॉर ऑल की जगह तो there exist आ जाएगा, ठीक है, ये there exist का सिंबल है, एक्स एक्स ही रहेगा, और हम negation लिख रहे हैं ना तो पी एक्स के आगे negation का साइन लग गया तो negation पी एक्स हो गया। तो फॉर ऑल कन्वर्ट हो गया इसमें there exist में, और negation नहीं है तो negation लगा दिया। अब नेक्स्ट देखें, जैसे नेक्स्ट रूल में अगर मान लीजिए यहाँ पे there exist का सिंबल है तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, फॉर ऑल में। यहाँ पे negation का साइन है तो negation का साइन यहाँ से हट जाएगा, पिछले वाले में नहीं था तो लगा दिया, इसमें है तो हट जाएगा। तो मतलब कन्वर्जन किस में हो रहा है, फॉर ऑल और there exist में। जो होता है वो हट के दूसरा वाला आ जाता है, और negation है तो हट जाएगा, नहीं है तो लग जाएगा। जैसे आगे देखें, यहाँ पे फॉर ऑल है तो फॉर ऑल का there exist हो गया, इसमें negation है तो negation हट गया, ठीक है। आगे देखें, इसमें there exist है तो फॉर ऑल आ गया, negation नहीं है तो negation आ गया। I hope आपको समझ आ रहा होगा। अब इन्हीं रूल्स पर बेस्ड है सारे क्वेश्चन, जब हम करेंगे तो ये रूल यूज होंगे, तो ध्यान से समझिएगा। अब देखिए आपके सामने कुछ एग्जाम्पल्स हैं, तो कुछ एग्जाम्पल्स हमारे पास इस तरह से हो सकते हैं कि इस तरह का कुछ स्टेटमेंट है और हमने negation डायरेक्ट लिख दिया, लेकिन कई बार ऐसे आपको दे दिया जाता है सेंटेंसेस। तो पहले सेंटेंसेस को हमें इस तरह से लिखना होगा quantifiers को यूज़ करके, वो मैंने आपको पिछले vedio में भी सिखाया था। तो यहाँ पर मैं आपको इस एग्जाम्पल को quantifiers के टर्म्स में लिखना बताऊँगी, फिर इसका negation बताऊँगी, ठीक है। तो आप दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरह समझ लीजिएगा, एग्जाम में जैसे पूछा जाए उसके अकॉर्डिंग आप कर लीजिएगा। तो यहाँ कहा है all integers are greater than eight, ठीक है। तो हमने कैसे किया, इंटीजर की बात हो रही है तो हमने पी एक्स ले लिया, एक्स is an integer, फिर ग्रेटर देन एट है तो हमने कहा क्यू एक्स क्या है, x greater than eight, okay. तो अब integers are greater than eight, तो इंटीजर है तभी तो ग्रेटर देन एट है, तो हम इसका मतलब क्या लिखेंगे, P x implies Q x, ठीक है। तो इंटीजर वाला ये जो हमने माना था पी एक्स माना था, ग्रेटर देन वाले क्यू एक्स का, तो, तो P x implies Q x हो गया। अब यहाँ ऑल है तो इसलिए हमने क्या लिखा, फॉर ऑल एक्स, ठीक है, for all x P x implies Q x, ठीक। या हम इसको ऐसे भी लिख सकते थे, पहले तो ये लिख लेंगे, अब हम इसने इसको ऐसे लिख लिया कि फॉर ऑल एक्स है और यहाँ पे पी इम्प्लाइज क्यू है, तो आपको हम पता है कि पी इम्प्लाइज क्यू क्या होता है, negation पी और क्यू, ये इसके इक्विवेलेंट होता है। जब हमने प्रपोजिशन वगैरह पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था पी इम्प्लाइज क्यू का मतलब negation पी और क्यू होता है, ठीक है। तो वो मैंने इसको लिख दिया पी इम्प्लाइज क्यू एक्स को negation पी एक्स और क्यू एक्स, ठीक है। हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। अब ये तो हमारा हो गया, लेकिन अभी तो हमें इसका negation निकालना है ना, तो इसका negation का मतलब यह है इसका negation निकाल लें या इसका निकाल लें। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे इसका negation निकाल दिया। तो कैसे किया, फॉर ऑल कन्वर्ट हो गया देयर एग्जिस्ट में, इस पूरे के आगे हमने negation का साइन लगा दिया, ठीक है। यही तो करना था ऊपर वाले रूल के अकॉर्डिंग कि फॉर ऑल को देयर एग्जिस्ट में कन्वर्ट करो, आगे इसके negation लगा दो। अब इसके आगे negation लगा दिया, तो negation जब आगे लगा दिया तो ये क्या बन गया, ये टर्म है। अब इसमें लगा दिया हमने डिमॉर्गन्स लॉ। तो डिमॉर्गन्स लॉ क्या था कि negation पी और क्यू है वो क्या हो जाता है, negation पी और एंड में कन्वर्ट हो जाता है और negation क्यू, ये मैंने आपको पहले भी बताया था, है ना, अंदर वाला साइन ही उल्टा हो जाता है और negation दोनों में लग जाता है। तो यही हमने यहाँ किया, इन दोनों के आगे negation लगा दिया, तो negation जब इसके आगे जाएगा तो दो बार negation से negation कैंसिल हो जाता है, तो पी एक्स आ गया और एंड में कन्वर्ट हो गया और ये negation क्यू एक्स हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हमने किया और ये फॉर ऑल था तो ये देयर एग्जिस्ट में कन्वर्ट हो गया। तो इसको मैंने ऐसे लिखा और इससे negation इस तरह से लिखा। आप डायरेक्ट इससे भी लिख सकते थे तब भी यही आएगा, ठीक है। मतलब डायरेक्ट इसके आगे negation लगाते या देयर एग्जिस्ट करते, फिर आपको लेकिन ये पता होना चाहिए कि negation, negation of P implies Q कैसे लिखते हैं। तो मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पे फिर से, आप डायरेक्ट भी कर सकते थे कि पी इम्प्लाइज क्यू तो वही हो जाएगा negation पी और क्यू, और फिर ये वही आ जाएगा पी एंड negation क्यू, ठीक है। तो इसके आगे डायरेक्ट negation लगाएंगे और फिर सीधे उसके बाद आप ये लिख सकते हैं पी एंड negation क्यू, यानी कि P X and negation Q X, तो यही वाली टर्म आ जाएगी, ठीक है। आगे कुछ क्वेश्चंस मैंने किए तो मैंने डायरेक्ट वहाँ पे इसको यूज़ भी किया है, तो आप भी कर सकते हैं, अदरवाइज आप ऐसे डिटेल में लेके करें तो भी बहुत अच्छा है। आगे देखिए, not all man are genius. तो पहले मैन की फिर ऑल या नॉट ऑल उसको बाद में देखें, है ना। पहले मैन है तो हमने माना एम एक्स क्या है, X is a man, genius मतलब जी एक्स ले लिया, एक्स इज जीनियस, ठीक है। तो अब हमने क्या कहा, मैन है तो जीनियस है, तो M X implies G X हो गया। अब इसको देखें नॉट ऑल, तो ऑल की वजह से फॉर ऑल एक्स आ गया, नॉट की वजह से यहाँ पे negation आ गया, तो इसको हमने इस तरह से कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। अब हमें इसका negation लिखना है, तो negation क्या हो जाएगा, जैसे मैंने आपको बताया ही है। अच्छा एक चीज़ और, यहाँ पे ऐसे negation लिखा है, इसका मतलब ये है, ये और ये बराबर है। हम इस यहाँ negation लगने का मतलब ये negation इस वाले के आगे है, तो for all X negation M X implies G X, ठीक है। अब इसका हमें negation लिखना है तो क्या हो जाएगा, फॉर ऑल तो देयर एग्जिस्ट में कन्वर्ट हो गया, और मैंने आपसे कहा था negation अगर होता है तो उसको हटा देते हैं, तो उसके आगे है तो एक और negation, अब क्या होगा, negation क्यों हट जाता है, क्योंकि डबल negation कैंसिल हो जाता है इसीलिए। तो फॉर ऑल से देयर एग्जिस्ट हो गया, इसमें negation था तो negation हट गया, ये आ गया, ठीक है। तो इस तरह से हमने इसका negation लिख लिया, तो इसका negation ये हो गया।
आगे देखें, आपको अब ऑलरेडी यहाँ quantifiers के टर्म्स में ये दे रखा है स्टेटमेंट, हमें negation लिखना है तो क्या करें, negation लगा दें तो क्या हो जाएगा इसमें फॉर ऑल जो था वो देयर एग्जिस्ट बन गया, इसके आगे negation लग गया, negation पी एक्स हो गया, और से यहाँ पे एंड आ गया। एक्चुअल में ये वो लगा दिया डिमॉर्गन्स लॉ, क्योंकि दो है ना, मैंने आपको एक के लिए रूल बताया था कि ऐसे कर लो, लेकिन यहाँ पे दो है ना और और है, तो negation इस इन दोनों के और के बाहर है। तो जैसे मैंने अभी आपको यहाँ बताया ना negation पी और क्यू क्या होता है, negation P and negation Q, तो वही हो गया कि मतलब इसका negation लो और को एंड में कन्वर्ट करो और फिर इसका negation लो। तो इसका negation लिया तो क्या हो गया, देयर एग्जिस्ट से फॉर ऑल बन गया, इसके आगे negation लग गया, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, ये जो शुरू में चार रूल्स मैंने आपको बताया था ना वो आप ध्यान रखिएगा, फिर आप इजीली कर लेंगे। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे लिया है for all x in R x greater than five implies x cube greater than one twenty five. तो ये एक तरह से ये पी एक्स हो गया है ना, ये क्यू एक्स हो गया, ठीक है, और ये इम्प्लाइज है, negation लिखना है तो क्या होगा, फॉर ऑल देयर एग्जिस्ट में कन्वर्ट हो गया। और जैसे मैंने आपको ऊपर बताया, मैंने डायरेक्ट लिख दिया एक्चुअली, तो P implies Q का वही negation क्या होता है जो मैंने अभी आपको यहाँ बताया था, P and negation Q। तो P and negation Q, तो ये P है तो P ऐसे ही आ गया, एंड है तो एंड आ गया, और मतलब ऐसे वाला एंड भी लिख सकते थे, मैंने अभी ऐसे लिख दिया है। और negation क्यू मतलब इसका negation कर दो तो इसका negation क्या हो जाएगा, ये ग्रेटर है तो लेस देन इक्वल टू आ जाएगा, ठीक है। तो वो डायरेक्ट मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ओके। एक्चुअली ये एंड ये इसलिए नहीं लगाया होगा, हाँ, क्योंकि P x Q x let नहीं किया है ना, तो आप P x Q x let करके भी कर सकते थे, पर डायरेक्ट करें तो हम यहाँ एंड ऐसे भी चल जाएगा, ओके। आगे देखें, सम स्टूडेंट्स आर इंटेलिजेंट, तो यहाँ पे कहा है इसने स्टूडेंट्स को हमने मान लिया है एस एक्स, तो एक्स इज़ अ स्टूडेंट, इसको हमने एक्स एक्स कहा। अब जो एक्स है वो इंटेलिजेंट है, इसको आई एक्स कहा। अब तो इसमें क्या आ जाएगा, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में सिखाया था कि जब सम होता है तो एरो नहीं आता, तो उस केस में क्या आता है एंड करके लिखते हैं। तो हमने इस वाले के लिए हमने यहाँ लिया था एस एक्स, तो एस एक्स आ जाएगा, और वो इंटेलिजेंट है तो एंड करके आई एक्स आ गया। सम है तो देयर एग्जिस्ट एक्स आ गया। ये मैंने लास्ट वीडियो में आपको सिखाया था। अब हमें इसका negation लिखना है, तो negation इसका क्या आ जाएगा, तो negation में क्या करेंगे हम, ये हो जाएगा फॉर ऑल एक्स, अब इसका negation आ जाएगा negation of S x and I x, ठीक है। फिर यहाँ डिमॉर्गन्स लॉ लगा दें तो क्या हो जाएगा, ये for all x negation S x, ये एंड जो है और में बदल जाएगा negation आई एक्स, ये हो गया डिमॉर्गन्स लॉ। क्योंकि क्या होता है negation of P and Q, मैंने आपको बताया था negation पी और negation क्यू होता है, तो इसका negation और एंड और में बदल गया और फिर इसका negation, ठीक है, ये हो गया। आगे देखें, any integer is either positive और नेगेटिव, तो अब वो इंटीजर है तो हमने कहा I x, x is an integer, और एक्स कैसा है, आइदर पॉजिटिव और नेगेटिव है, तो हमने उसको पी एक्स कह दिया, ठीक है। तो अब क्या आ गया, एनी है ना, एनी में फॉर ऑल आ जाता है और एरो करके लिख देते हैं, ठीक है। सम में एरो करके नहीं लिखते, वो एंड करके लिखते हैं। तो I x implies P x हो गया, एनी की वजह से फॉर ऑल एक्स आ गया। अब इसका फिर से negation लिख लें, तो negation क्या मिल जाएगा हमें, देयर एग्जिस्ट एक्स हो जाएगा, और इसका negation लिखना है मतलब negation of I x implies P x. तो ये क्या हो जाएगा, मैंने अभी आपको यहाँ बताया था ना, क्या हो जाता है पी एंड negation क्यू, तो डायरेक्ट हम लिख दें तो देयर एग्जिस्ट एक्स, ये क्या हो जाएगा पी मतलब I x and negation Q मतलब P x, negation of P x, ठीक है, ये बताया था ना, तो इस तरह से हम इसे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आ गया। अब आपके सामने कुछ क्वेश्चंस हैं और इनको पहले आपको स्टेटमेंट लिखना होगा quantifiers को यूज़ करके और उसके बाद उनके negation लिखिएगा। तो मैंने यहाँ पे पहले इनके जो स्टेटमेंट्स आएंगे वो भी आपके लिए लिख दिए हैं, आप देख लीजिएगा, और उसके बाद इनके negation आपको ये भी लिख, तो आंसर्स तो एक्चुअली ये हैं बट मैंने यहाँ लिख दिया है जिससे कि आपको समझ में आ जाए, आप जब करेंगे तो अपना आंसर अच्छे से मैच कर सकें। ओके, तो आपको ये vedio अच्छा लगा हो तो Share करें, कमेंट करें and wish you all the best for your exams. Take care, Radhe Radhe.